हेलो फ्रेंड्स, Roz ka Khana में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ pulao. इतना टेस्टी और यम्मी रहता है ना, एक बार ज़रूर ज़रूर देखिएगा। मैं पहले एक पतीला लिया, उसमें तेल डाला है और थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा गरम मसाला दिया, दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग और इलायची। उसके साथ मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा अनियन, मीडियम साइज़ का दो अनियन लिया था मैंने छोटे छोटे। और उसके साथ मैंने थोड़ा सा चार मिर्ची तीखा खाने वाले आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हो। और इसके साथ मैंने थोड़ा सा डाला है, थोड़ा जैसे कि हम फ्राई हो गए थोड़ा सा कांदा, उसके साथ बाद में आप उसमें थोड़ा सा सब्जी मिक्स करिएगा। उसके सब सब्जी मैंने डाला है यहाँ पे गोभी, आलू, थोड़ा सा बीन्स और गाजर। आप इसमें और भी कुछ भी ऐड कर सकते हो। मैंने मटर भी यूज़ किया है, मटर बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत टेस्टी बनता है। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने सब्जी को अच्छे से फ्राई कर लिया है। बाद में मैं इसके इसमें डालूँगी गरम मसाला, और आप इसमें और भी सब्जी मिक्स कर सकते हो, दूसरा आपको जो पसंद है, बैंगन हो या अलग कोई भी। और यहाँ पे मैं थोड़ा गरम मसाला, धनिया पाउडर अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके साथ मैं यहाँ पे थोड़ा डाल रही हूँ एक बड़ा टमाटर और थोड़ा सा नमक। टमाटर डालने के बाद ही नमक डालिएगा, क्योंकि टमाटर अच्छे से पकता है। अच्छे से बॉईल होने के बाद थोड़ा सा पका लीजिएगा सब्जी को अच्छे से। थोड़ा सा बॉईल होने के बाद यहाँ पे मैंने <coughs> सॉरी बासमती राइस लिया है। बासमती राइस को थोड़ा सा भून लीजिएगा, क्योंकि खिला खिला बनता है। अच्छे से भून लेने के बाद थोड़ा सा मैंने जितना पानी लगता है मैंने उतना हिसाब से पानी डाला है। बाद में इसके अंदर मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और एक चम्मच घी डाला है। आप घी यूज़ करते तो कर लीजिएगा ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिएगा इतना टेस्टी यम्मी बनता है ना, एक बार ज़रूर ट्राई करिए।